Class nine chapter name algebraic manipulation और इसकी रिव्यू एक्सरसाइज नंबर सिक्स को हम सॉल्व कर रहे हैं, जिसका क्वेश्चन नंबर टू है कि सिंप्लीफाई दी फॉलोइंग। पहला पार्ट है जी जिसमें लिखा हुआ है five divided by two s plus four minus three divided by s square plus three s plus two और plus s divided by s square minus s minus two. हमने इसको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो पहली फ्रैक्शन जो है इसको तो हम एज it is ही लिख देंगे, क्योंकि इसका डिवाइज़र जो है वो लीनियर है और इसको हम मज़ीद फैक्टराइज नहीं कर सकते हैं, तो ये एज it is आ जाएगा। अब सेकंड जो फ्रैक्शन है उसके अगर आप डिवाइज़र को देखें तो उसे हम फैक्टराइज कर सकते हैं जी। उसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि हम लिखेंगे एस स्क्वायर, ठीक है, plus two s plus s और प्लस टू, ठीक है जी। इसकी हमने मिड टर्म ब्रेक कर ली है और अगर आप देखें तो इसको चेक कर सकते हैं, इन दोनों का सम थ्री एस ही आता है और फर्स्ट और लास्ट टर्म का प्रोडक्ट आता है टू एस स्क्वायर और इन दोनों का प्रोडक्ट भी टू एस स्क्वायर ही बनता है, ठीक है। इसी तरह एस को आप डिवाइड करेंगे किससे, एस को आप डिवाइड कर लेंगे s square minus two s plus one s और माइनस टू, ठीक है। अब आप ये इसके मतलब इसकी मिड टर्म ब्रेक हमने की है। अब देखें इसके फैक्टर्स बनाते हैं। फर्स्ट जो फ्रैक्शन होता है एज it is ही आएगी और यहाँ पे आएगा टू एस प्लस फोर, ठीक है, माइनस थ्री डिवाइडेड बाय, अब इन दोनों में से आप पहले दो मतलब जो है टर्म में से एस कॉमन ले सकते हैं, एस प्लस टू आ जाएगा। लास्ट टू में से आप प्लस वन कॉमन ले सकते हैं तो एस प्लस टू आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह प्लस थ्री और इसको हम डिवाइड करेंगे किससे, अगर यहाँ से एस कॉमन ले लिया जाए तो एस माइनस टू और लास्ट टू टर्म में से प्लस वन कॉमन ले लें तो एस माइनस टू, ठीक है। अब first term as it is five divided by five divided by two s plus four, ठीक है, और minus three divided by s plus two and s plus one, ठीक है, plus three divided by s minus two into s plus one, ठीक है। तो यहाँ तक हमने इसको सिंप्लीफाई कर लिया है। अब इससे नेक्स्ट जो इसको हम मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं और वो वर्किंग मैं आपसे भी शेयर करता हूँ स्क्रीन पे, जिसे आगे हम मज़ीद ये कर सकते हैं कि देखें अगर इस सेकंड जो फ्रैक्शन है इसके डिवाइज़र को देखें तो इसमें एस प्लस टू और एस प्लस वन लिखा हुआ है, ठीक है। इनमें से हम टू कॉमन ले सकते हैं, ये एस प्लस टू बन जाएगा। एक स्टेप अगर इसका यहाँ पे मैं सिंप्लीफाई करके शो कर दूँ अगर आपसे, यानी मैं हम हम यहाँ पे ये कर सकते हैं कि लीनियर तो ये फैक्टर था, लेकिन हम देख रहे हैं कि टू जो नंबर है कांस्टेंट है, वो इसकी दोनों टर्म से मल्टीप्लाई हो रहा था। यानी यहाँ पे टू एस प्लस फोर लिखा था, मैंने टू कॉमन ले लिया, ठीक है। अब मैं ये देख रहा हूँ कि फर्स्ट फ्रैक्शन में टू आ रहा है और एस प्लस टू आ रहा है फैक्टर, सेकंड में एस प्लस टू और एस प्लस वन आ रहा है और थर्ड में एस माइनस टू और एस प्लस वन आ रहा है। अब हमने इनका एक एलसीएम लेना है, तो एलसीएम के लिए हम क्या करते हैं, एलसीएम के लिए हम कॉमन फैक्टर देख लेते हैं कि इनके कॉमन फैक्टर क्या है। देखिए कॉमन फैक्टर में एस प्लस टू इसमें भी है, इसमें भी है, और एस प्लस वन इसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है। तो एस प्लस टू और एस प्लस वन ये आ गया इनका कॉमन फैक्टर, ठीक है। और इसका प्रोडक्ट लिया जाता है नॉन कॉमन फैक्टर से, तो वो एस माइनस टू है और टू है, तो ये है इनका एलसीएम। अब आप फर्स्ट फ्रैक्शन को देखें तो इसमें टू और एस प्लस टू लिखा है, लेकिन एस प्लस वन और एस माइनस टू नहीं लिखा, इसलिए फाइव जो है इससे ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, एस प्लस वन भी मल्टीप्लाई होगा और एस माइनस टू भी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। इस तरह माइनस थ्री जो है इसके अगर डिवाइजर को देखें तो S plus two S plus one लिखा हुआ है, लेकिन टू और एस माइनस टू नहीं लिखा हुआ, इसलिए टू भी मल्टीप्लाई होगा थ्री से और एस माइनस टू भी होगा, ठीक है। इसी तरह ये जो प्लस थ्री है अगर इसको देखें आप तो इसके डिवाइजर में एस माइनस टू और एस प्लस वन है, एस माइनस टू और एस प्लस वन है, ठीक है। यानी टू और एस प्लस टू जो है वो नहीं है, इसलिए टू और एस प्लस टू इस थ्री से जो है वो मल्टीप्लाई होंगे। इसमें एक करेक्शन भी कर लेते हैं, यहाँ थ्री नहीं है बल्कि एस है, क्वेश्चन में यहाँ पर थ्री नहीं है, ठीक है। इसको गलती से मैंने थ्री लिख दिया, ये एस है, यहाँ पे भी एस आएगा, ठीक है, और यहाँ भी एस आएगा, ठीक है जी। तो इसी के से अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं कि क्या आंसर आएगा। देखिए यहाँ पे फाइव जो है, चलिए इसको हम एज it is रहने देते हैं। ये पहले जो एस है ये एस माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा तो S square minus two S आ जाएगा, और इसी तरीके से प्लस वन जो है एस से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस एस माइनस टू आ जाएगा। इस तरह माइनस टू और थ्री मल्टीप्लाई होंगे तो सिक्स, और सिक्स एस से मल्टीप्लाई होकर सिक्स एस और प्लस, चूँकि माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व ये आ जाएगा। इसी तरह एस और टू मल्टीप्लाई होकर टू एस, जब एस से मल्टीप्लाई होंगे तो टू एस स्क्वायर आएगा, और प्लस टू एस जब टू से मल्टीप्लाई होंगे तो फोर एस आ जाएगा, ठीक है। और डिवाइज़र जो है इनका उसमें टू एस प्लस टू और एस प्लस वन और एस माइनस टू आ जाएगा, ठीक है जी। अब फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं ब्रैकेट में, फाइव एस स्क्वायर, ठीक है। ये अगर आप दोनों देखें ऐड करें तो ये माइनस एस आता है, माइनस एस फाइव से मल्टीप्लाई होकर माइनस फाइव एस आ जाएगा, और माइनस टू फाइव से मल्टीप्लाई होकर minus ten minus six S plus twelve plus two S square और प्लस फोर एस ये आ रहा है। जबकि डिवाइज़र जो है इनका उसमें two S plus two, S minus two और एस प्लस वन आ रहा है, ठीक है। ये हमने यहाँ पे लिख लिए। अब इसमें सिंप्लीफिकेशन करते हैं। सिंप्लीफिकेशन ये है कि जो नंबर कैंसिल हो रहे हैं उन्हें हम कैंसिल कर लेते हैं। फाइव एस स्क्वायर और टू एस स्क्वायर ऐड होकर सेवन एस स्क्वायर हो जाएंगे, ठीक है। माइनस फाइव एस और माइनस सिक्स एस, ये बनता है माइनस अलेवन एस, और माइनस अलेवन एस में आप ऐड करेंगे जब फोर एस तो ये माइनस सेवन एस आ जाएगा। इसी तरह माइनस टेन और प्लस ट्वेल्व तो ये आ जाएगा प्लस टू, ठीक है, ये प्लस टू आ जाएगा और इसका होल डिवाइज़र आ जाएगा two into S plus two into S plus बल्कि एस माइनस टू और एस प्लस वन। तो यहाँ तक हमने इसको सिंप्लीफाई किया। अब हम ये देख रहे हैं कि पहली और आखिरी टर्म का प्रोडक्ट बनता है फोर्टीन एस स्क्वायर, और फोर्टीन का अगर फैक्टर देखें तो वन और फोर्टीन है या फिर टू और सेवन है। तो यहाँ पर टू और सेवन का सम भी मतलब नाइन बनता है, माइनस सेवन नहीं बनता, इसलिए हम इसको फर्दर फैक्टराइज नहीं कर सकते। यही हमारा जो है वो फाइनल आंसर कहलाएगा। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन टू का पार्ट वन सॉल्व कर लिया है और इसमें जो ये मैंने आपको शुरू में करेक्शन एक बताई थी कि ये एस था जिसको मैं गलती से थ्री लिख रहा था, ये मैंने यहाँ पे करेक्शन कर दिया। तो इसी तरीके से हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया। अब जो क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट टू है वो डिस्कस करता हूँ आपसे। जी नेक्स्ट है पार्ट नंबर टू। इसमें भी अगर आप देखें तो हमें इन तीनों फ्रैक्शंस को ऐड करना है और इसमें जिस चीज़ का हमने ख्याल करना है वो ये है कि इनके एलसीएम को हम करेक्टली मतलब जो है वो लिखें। जैसे पहली फ्रैक्शन है a over c minus a into a minus b, second fraction है b over a minus b into b minus c, और तीसरी फ्रैक्शन है मतलब प्लस के बाद आ रही है c over b minus c into c minus a, ठीक है। तो अगर हम इनका एलसीएम लें तो एलसीएम ये बात हम जानते हैं कि एलसीएम में हम कॉमन फैक्टर्स और नॉन कॉमन फैक्टर्स का प्रोडक्ट लेते हैं। तो कॉमन फैक्टर में कौन सा फैक्टर है जो तीनों में आ रहा है या दो में आ रहा है, तो अगर आप देखें तो ए माइनस बी इसमें भी है, ठीक है, ए माइनस बी इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है, ये कॉमन आ रहा है। बी माइनस सी इसमें भी है और इसमें भी है, और सी माइनस ए इसमें भी है और इसमें भी, यानी ये तीनों जो हमारे पास हैं factor a minus b, b minus c और सी माइनस ए, यही इनका एलसीएम आएगा, ठीक है। और अब हम जब फर्स्ट फ्रैक्शन को देखें तो इसके डिवाइज़र में जो है वो ए माइनस बी और बी माइनस सी नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब ए से मल्टीप्लाई होगा बी माइनस सी, ठीक है, प्लस बी से क्या कौन मल्टीप्लाई होगा, अगर आप देखें तो ए माइनस बी लिखा हुआ है, बी माइनस सी भी लिखा हुआ है, लेकिन सी माइनस ए नहीं लिखा हुआ है, इसलिए बी जो है उससे सी माइनस ए मल्टीप्लाई होगा। और लास्ट टर्म जो प्लस सी है इससे कौन मल्टीप्लाई होगा, अगर इसके आप डिवाइज़र को देखें तो इसमें ए माइनस बी नहीं लिखा हुआ फैक्टर, तो सी से ए माइनस बी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, a multiply by b a b, A multiply by C with negative sign A C, इसी तरह बी सी, इसी तरह ए बी, ठीक है, इसी तरह ए सी और B C with negative sign, ठीक है, ये आ जाएंगे। Whole divided by A minus B, B minus C, C minus A, ये आ जाएंगे, ठीक है जी। अब हम इनमें देख रहे हैं कि जो कैंसिल हो सकती हैं टर्म, जैसे A B minus A B से कैंसिल हो सकती है, minus A C plus A C से कैंसिल हो सकती है, B C minus B C से कैंसिल हो सकती है, यानी तमाम टर्म्स कैंसिल होगी, ज़ीरो आ जाएगा। और ज़ीरो को हम डिवाइड कर रहे हैं इन तीनों फैक्टर्स से, इनको अगर मैं यहाँ से कॉपी कर लूँ और एज it is यहाँ पे लिख दूँ तो zero over any non zero number जो होता है आंसर इसका ज़ीरो ही आता है, तो यहाँ पर आंसर हमारा जो है वो ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। इसी के सामने ये पार्ट सॉल्व करना सीखा। अब नेक्स्ट पार्ट जो है वो डिस्कस करता हूँ आपसे जी। पार्ट नंबर थ्री है जिसमें एक्स स्क्वायर माइनस फोर को आप डिवाइड कर रहे हैं एक्स वाई स्क्वायर से, और फिर इसका इस फ्रैक्शन का प्रोडक्ट लिया जा रहा है two x y over x square minus four x plus four से। तो देखिए फर्स्ट जो फ्रैक्शन अगर इसके न्यूमरेटर को फैक्टराइज कर लिया जाए तो इसे आप एक्स स्क्वायर माइनस टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी इस तरीके से, और ऐसे एक्स वाई स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। जबकि यहाँ पर ये टू एक्स वाई आ रहा है ओवर इसे आप लिख सकते हैं एक्स का whole square minus two into two into x plus two का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे हम फार्मूला क्लोज कर सकते हैं, यानी यहाँ फार्मूला ओपन करेंगे तो ये x minus two x plus two आ जाएगा, ठीक है, और इंटू टू एक्स वाई भी आ रहा है। जबकि डिवाइज़र में, डिवाइज़र में आप देखें तो एक्स वाई दो, यानी एक्स वाई इंटू वाई लिखा हुआ है चूँकि वाई का स्क्वायर है, और फिर एक्स प्लस बल्कि एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है, चूँकि ये फार्मूला क्लोज करो तो एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर आता है। अब आप देखें इसमें जो कैंसिल हो सकते हैं फैक्टर्स, जैसे एक्स वाई इस एक्स वाई से कैंसिल हो सकता है, एक्स माइनस टू इस एक्स माइनस टू एक फैक्टर कैंसिल हो जाएगा, इसकी पावर वन रह जाएगी, यानी इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म जो आती है वो आ जाएगी एक्स प्लस टू न्यूमरेटर में आएगा, ठीक है, सॉरी एक्स प्लस टू मैंने वाई लिख दिया, एक्स प्लस टू आएगा न्यूमरेटर में, ठीक है, टू भी आएगा क्योंकि ये टू कैंसिल नहीं हुआ, ये शुरू में चले हम लिख लेते हैं। और उसके बाद जो है डिवाइज़र में अगर आप देखें तो y आ रहा है और इंटू एक्स माइनस टू आ रहा है। अब इससे ज़्यादा हम इसे सिंप्लीफाई फॉर्म में नहीं ला सकते इस फ्रैक्शन को, तो ये इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म आ गई है। नेक्स्ट पार्ट नंबर फोर, इसको हमने सिंप्लीफाई करना है, a cube minus b cube divided by a power four minus b power four है, और इसको इस जो भी फ्रैक्शन इसको हमने डिवाइड करना होगा a square plus a b plus b square over a square plus b square के साथ। तो इनके फार्मूलाज को ओपन करते हैं। A cube minus b cube का फार्मूला होता है a minus b into a square plus a b plus b square, ठीक है।
और दूसरी तरफ अगर हम इसको मतलब इसका जो डिनोमिनेटर अगर उसको देखें, उसका फार्मूला ओपन करें तो आप इसे ए स्क्वायर का होल स्क्वायर और इसे माइनस के बाद बी स्क्वायर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। यानी इसका अगर फार्मूला ओपन करें तो ये A square minus B square into A square plus B square जो है वो लिखा हुआ है। और ये साइन है डिवाइड का, जब आप इसको मल्टीप्लाई में शिफ्ट करेंगे तो A square plus B square positive sign के साथ आ जाएगा, ठीक है। और इसका डिवाइज़र जो है वो मतलब इस, इसका जो डिवाइज़र है वो इसके न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, और जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर में शिफ्ट हो जाएगा जब हम इस डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो ये डिवाइज़र जो है यहाँ पे आ जाएगा A square plus A B plus B square, इस तरीके से ये डिवाइज़र बन जाएगा। अब ये देखें तो ये फैक्टर एग्जैक्टली एक जैसे हैं, ठीक है, ये एक दूसरे को कैंसिल कर सकते हैं, A square plus A B plus B square, A square plus A B plus B square, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे अगर आप देखें तो A square plus B square और ये भी A square plus B square लिखा है, ये भी एग्जैक्टली कैंसिल एक दूसरे को कर सकते हैं। अब यहाँ पे रह जाएगा ए माइनस बी, ठीक है, न्यूमरेटर में चूंकि ये भी तमाम कैंसिल हो गए हैं, वन से मल्टीप्लाई होकर वन ही आ जाए, मतलब वन से मल्टीप्लाई होकर A minus B, A minus B ही आ जाएगा, ठीक है। और इसके डिवाइज़र में जो A square minus B square लिखा, आप इसे एक दफ़ा ए माइनस बी लिख सकते हैं और एक दफ़ा इसे ए प्लस बी लिख सकते हैं। अब ये भी कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, ये कैंसिल होंगे तो यहाँ पे हमारे पास ये one A minus B one ज़ार A minus B, A minus B one ज़ार ए माइनस बी, तो वन ओवर ए प्लस बी जो है इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म आ जाएगी, यानी इस फ्रैक्शन को हम इससे ज़्यादा सिंप्लीफाइड फॉर्म में नहीं लिख सकते हैं। तो इसी के से हमने ये क्वेश्चन नंबर टू के तमाम पार्ट्स समझे। अब जो इससे आगे क्वेश्चन नंबर थ्री और ऑनवर्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, इस वीडियो को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं वो तमाम पार्ट्स आपसे वन बाय वन डिस्कस करूँगा।